गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम इकोनॉमिक्स का चैप्टर कोरिलेशन एनालिसिस का थर्ड टॉपिक करेंगे एक्सरसाइज वन सी टॉपिक है change of scale and origin इसमें यह दिखाया गया है कि कैसे हम एक सीरीज़ की अगर उसके ओरिजिन को ही चेंज कर देते हैं तो उसका दूसरी सीरीज़ के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे एक्स सीरीज़ है वाई सीरीज़ है। अगर हम दोनों में से किसी एक को चेंज कर देते हैं तो दूसरे के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। मान लो एक्स में से हम कुछ भी ऐड लेस या फिर मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड कर देते हैं किसी भी नंबर से तो उसका वाई के ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ता और वाई के ऊपर चेंज लाने से उसका एक्स के ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ता। तो हमारा जो कोरिलेशन है वो सेम ही आता है। ठीक है? तो जिस नंबर से हम एक्स को चेंज करें तो सभी नंबर्स को उसी से ही चेंज करना पड़ता है। जैसे मीनिंग देखो change of scale and origin there is no effect of any of the two types of change we may add subtract multiply divide each term by a certain constant सभी टर्म्स को हम एक ही नंबर से ऐड लेस मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं। There is no effect on coefficient of correlation उसको चेंज करने से कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे फर्स्ट एग्जांपल देखो from the following data calculate coefficient of correlation तो इससे हमने कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन पता करना है। एक्स और वाई सीरीज गिवन है। तो हमें जो एक्स सीरीज दी हुई है, पहले एज it is x और वाई सीरीज हमने लिख लेनी है। अब देखो जो एक्स सीरीज अगर हम ध्यान से देखें एनालाइज करें तो हमें ये दिखाई दे रहा है कि सभी नंबर किस नंबर से डिविजिबल है? हंड्रेड से। ये सभी नंबर्स हंड्रेड के टेबल पे जाते हैं। तो सभी नंबर्स को हम हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं। अब हमने हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं, टू हंड्रेड को भी हंड्रेड। अब एक्स सीरीज के सभी नंबर को हंड्रेड से ही डिवाइड करना है, ठीक है? तो ऐसे मैंने सभी नंबर्स को हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, ठीक है? अब देखो हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड किया वन, टू हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड किया टू, थ्री हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड किया फोर, then five, six और सेवन। अब देखो नेक्स्ट ये एक्स सीरीज थी, हमने न्यू एक्स सीरीज बना ली, ये बन गई हमारी न्यू एक्स सीरीज। अब हमने बनानी है वाई सीरीज। फर्स्टली देखो वाई सीरीज को एनालाइज करो तो हमने क्या एनालाइज किया कि सभी नंबर फोर के टेबल पे जाते हैं, थर्टी सिक्स भी, थर्टी एट, टू भी, twenty eight, twenty four, twenty, sixteen और ट्वेल्व, सभी नंबर फोर के टेबल पे जाते हैं और साथ में टू टू जीरोज हैं, तो सभी नंबर को फोर हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने y के सभी नंबर को फोर हंड्रेड से डिवाइड किया, थर्टी सिक्स हंड्रेड को फोर से डिवाइड किया ठीक है, कितना आएगा? नाइन। थर्टी टू हंड्रेड को फोर हंड्रेड से डिवाइड किया, कितना आएगा? Eight. Then seven six five four and last three. तो ये बन गई हमारी न्यू वाई सीरीज। अब हमने कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन फाइंड करना है। तो जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का फॉर्मूला है वो है आर। आर किसका साइन है? कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का। Is equal to N summation X Y minus summation X multiply summation Y. तो हमें क्या चाहिए? समीशन एक्स और समीशन वाई। तो हमने क्या किया, एक्स को ऐड कर लिया और वाई को ऐड कर लिया। अगेन हमने क्या पता करना है, एक्स और वाई की स्क्वेयरिंग, क्योंकि हमें फॉर्मूले में एक्स स्क्वेयर भी चाहिए, वाई स्क्वेयर भी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, एक्स और वाई की स्क्वेयरिंग कर देंगे। एक्स की स्क्वेयरिंग की वन, वन की स्क्वेयर वन, टू की स्क्वेयर फोर, थ्री की स्क्वेयर नाइन, फोर की सिक्सटीन। नेक्स्ट वाई स्क्वेयर और उन दोनों की मल्टीप्लाई, एक्स और वाई की मल्टीप्लाई। तो ये सारे नंबर्स हमने पता कर लिए, सभी का समीशंस भी फाइंड करना है और सभी वैल्यूज को आर के फॉर्मूले में वैल्यूज को पुट कर देना है। और हमने क्या फाइंड कर लिया, माइनस वन आंसर आ गया। ये क्या आ गया हमारे पास, कोफिशिएंट ऑफ अ कोरिलेशन। तो इसी एग्जाम्पल से रिलेटेड आपकी वन सी एक्सरसाइज है जिसके रजे फोर सम्स हैं। ठीक है, आपने चारों सम्स फेयर नोटबुक पे करने हैं। ओके, इसका जो थर्ड सम है, फोर्थ सम मैं करवा देती हूँ। ठीक है, अदर सम्स को आपने खुद ट्राई करना है। फोर्थ सम देखो, हमें दी हुई है सीरीज, बुक में दी हुई है रजे ninety to ninety, hundred, one hundred ten, one hundred twenty, one thirty, one forty, one fifty, ये हमें गिवन है। सभी नंबर्स देखो किसके टेबल में जाते हैं, टेन के। तो हमने सभी को टेन से डिवाइड कर लिया। तो टेन को डिवाइड करके कितना आया, नाइन। फिर यहाँ पे टेन से डिवाइड किया तो टेन, यहाँ पे डिवाइड किया तो eleven, twelve, thirteen, fourteen and fifteen. अब ये सभी सबसे छोटा नंबर इनमें से कौन सा है, नाइन। तो जो सबसे छोटा नंबर होता है उनमें उसमें से एक और लेस कर दो। नाइन में से एक कम किया एट, तो अब नाइन में से एट कट कर दो तो न्यू सीरीज बन गई वन। टेन में से एट कट किया टू, तो ऐसे हमने एक और न्यू सीरीज फाइंड करनी है। अगेन रिपीट कर रही हूँ, जो सबसे छोटा नंबर है, जो सबसे छोटा नंबर है उसमें से एक कट कर दो। सबसे छोटा नंबर कितना है, नाइन, तो नाइन में से वन कट कर दो, कितना आया एट। तो सारी सीरीज में से एट माइनस कर दो। नाइन में से एट माइनस किया वन, टेन में से एट माइनस किया टू, थ्री, फोर, फाइव। ऐसे ही हमने वाई सीरीज फाइंड कर लेनी है और फॉर्मूले में वैल्यूज को पुट कर देना है। सम वन टू थ्री इसी मेथड से करना है, बिल्कुल same. Okay, thank you students.